Vishu Ltd company तुम्हारे आगे केस लेके आ गई है अपना, जो बता रही है बेटा वो पास्ट में है। Vishu Ltd जो कि वर्टिकल कोमाज में क्लोज्ड हो गया। सर आर्टिफिशियल पर्सन ने इनवाइटेड मतलब जारी की थी। मैं तो ये लेके बैठा था पर मैंने कहा यार ये देखो, ठीक है ना, क्योंकि मेरे कुछ स्टूडेंट्स ने कहा सर क्या ये एक्टिव पैसिव है? नहीं यार, वर्ब की सेकंड फॉर्म आ रही है सब्जेक्ट के साथ, तो कुछ भी नहीं, पास्ट इंडेफिनिट है। तो Vishu Ltd ने जारी की थी Applications, 20,000 equity shares बनाने थे इन्हें। बेटा शेयर्स में भी फिल्टर कर रखा है थोड़ा, कह रहा है इक्विटी वाले, अरे कोई दिक्कत नहीं है यार। हाँ भाई 100 रुपए का एक है और प्रीमियम पे करा है प्रॉमिस एट अ प्रीमियम, तो मार्केट में 30 रुपीज एक्स्ट्रा चार्ज कर रहे हैं हम लोग। कोई बताएगा एक्स्ट्रा कैसे ऐसे चार्ज हो गए? वेरी गुड, गुडविल याद करो, प्रीमियम फॉर गुडविल क्या हुआ करता था सर? वो एक्स्ट्रा पैसे लाया करते थे हमारे जो नाम है उस चीज का। तो देखो आप लोगों का 100 का शेयर 130 में बिक रहा है, डन। अरे भाई वो कैसे कैसे अमाउंट ले रहे हो बेटा? ये तो जैसे कि ना ISSUE OF SHARES हमने जाना, ठीक है यार, 8वां चैप्टर हमारी कंपनी की बुक का, ठीक है, आज नहीं तो कल कभी डिबेंचर भी इशू करेगी कंपनीज, क्योंकि इन्हें तो फंड रेज करना होता है, फंड उठाना होता है। पब्लिक से अगर फंड उठाना है व्यापार करने के लिए, it may be shares, it may be debentures also. अगर पब्लिक से करना है तो दो तरीके हैं, या तो उन्हें हिस्सेदारी दो, शेयर्स दो, नहीं तो पब्लिक से लोन ले लो, वो डिबेंचर है। हाँ वैसे बैंक लोन भी ले सकते हो, पर मैंने क्या कहा, पब्लिक से अगर फंड रेस करते हो तो ये दो मुद्दे होते हैं जो आपकी सेकंड बुक बता रही है। बेटा मैं कहना क्या चाह रहा था, शेयर्स इशू करते हो, it may be at par at premium, तो ये वाला केस में प्रीमियम जा रहा है, डन। अरे शेयर इशू किया, लो तुम्हारे टीचर ने दोबारा डिवाइड कर दिया इसे, पर उन टीचर से ये पूछना कि किस बेसिस पे सर आप डिवाइड कर रहे हो, on the basis of payment पे कर रहा है अभिषेक जो कर रहा है। हाँ भाई लमसम के केस में या फिर इंस्टॉलमेंट का केस है। ये क्या था फिर यहाँ किस बेसिस पे करा सर? इशू प्राइस कह सकते हो आप। इशू प्राइस क्या था? Face equal to face value तो par, but more than face value तो प्रीमियम। हाँ भाई पेमेंट के बेसिस पे इंस्टॉलमेंट। प्लीज यार टिक लगवाओगे यार इस क्वेश्चन में।
प्रीमियम। अच्छा, और इंस्टॉलमेंट किस तरह से दी, इसे हम प्यार से याद है टाइमलाइन के कहा करते हैं। क्यों? हाँ भाई, समय की अवधि के हिसाब से मांगा करते हैं पैसे। जनवरी में एप्लीकेशन फॉर्म जारी कर दिए थे वेबसाइट पे, अब लोग बक अप्लाई कर रहे हैं। सही है यार, सब्सक्रिप्शन आएगा फिर हम लोग बिजनेस कर पाएंगे, डन। फिर कुछ महीने बाद हम लोग ये देखो Allotment का पैसा मांगेंगे, और then the last call होगी एक First and Final Call, ठीक है ना। तो ये थी कहानी टाइमलाइन की, डन। Application से Allotment, Allotment से First and Final, इन सब में ना गैप होता है यार, समय अवधि होती है भाई इनों में, क्योंकि अगर इनों में टाइम ही नहीं होगा तो हम तो सारा पैसा एक ही बार में मांग रहे हैं, फिर तो लमसम वाला केस हो जाएगा, ठीक है ना। तो आओ पढ़ते हैं यार, कह रहा है एप्लीकेशन ना रिसीव हो गई 30,000 की। एक सेकेंड, एक सेकेंड सर, पहले आप जैसे 40 रुपीज़ इसके, 60 रुपीज़ Allotment पे, पर इस 60 में इंक्लूड हैं वो 30 रुपये प्रीमियम के, तो कितना ही सिंपल हो गया अब तो। यानी कि सर आप एक्चुअल फेस वैल्यू तो 30 ले रहे हो बस, फिर 30 का तो प्रीमियम ही है, done. It means face value की 30 होगी, इट मीन्स 70 तो कंप्लीट। शेयर कितने का है सर? 100 रुपये का। क्या 30 रुपये का प्रीमियम आपने पूरा ले लिया? हाँ जी सर, Allotment पे ले लिया। Sir this is 70, how much बताओ Balance कितना बचा sir? 30। By the way you can write यहाँ पे कि भाई बैलेंसिंग फिगर टोटल में से जब जब कुछ माइनस करके आता है अकाउंट्स के अंदर उसे हम बैलेंस फिगर कहते हैं। तो हाँ भाई देखो, मैंने तो यही सीखा यार, क्या फेस वैल्यू पूरी हो गई? हाँ जी हो गई। प्रीमियम पूरी हो गई? यस। तो बहुत ध्यान से इसे जज करना है भाई कि Balance कितना मंगाना है। 30 रुपीज़ ऑन फेस वैल्यू रहती है, डन। आगे चलते हैं यार। अरे एप्लीकेशन वर रिसीव्ड 30,000 की आ गई एप्लीकेशन। फिर से तुम्हारे टीचर ने ISSUE OF SHARES को फिर से डिवाइड कराया। भाई अंडर सब्सक्रिप्शन है या ओवर सब्सक्रिप्शन है, किसके बेसिस पे करवा रहा हूं? नंबर ऑफ शेयर्स भिड़ेंगे नंबर ऑफ एप्लीकेशन से। एप्लीकेंट्स मांगने वाले या तो कम आ जाएंगे, जनता सब्सक्राइब करके राजी नहीं है, या फिर नहीं भाई ओवर सब्सक्राइब चल रहे हैं ना तुम, तो ऐसा कुछ। सर अगर ऐसा मान लो सर आपने 20,000 ही शेयर इशू करे हैं और 20,000 ही सब्सक्राइब हो गए, सिंपल सेंस है, ऑल द शेयर्स जो आपने शेयर्स इशू करे थे वो सारे ही सब्सक्राइब हो गए, वो ऐसे साउंड करवाएगा फिर।
याद है जब ये जर्नी स्टार्ट हुई थी, शुरू के क्वेश्चन कितने बढ़िया हुआ करते थे, एक समय था। ये देखो, ये यहीं कहीं मिलेगा तुम्हें, ये रहा। जैसे all the shares were applied, सारे शेयर अप्लाई किए गए, ये जो 10,000 शेयर इशू किए गए थे, एंड अलॉटेड ऑल्सो। और मनी भी ना टाइम से रिसीव हो जाती थी उस समय में, ड्यूली मतलब बेटा समय पर रिसीव हो जाना। जब मैंने Application मांगी तो मिल गई, Allotment मांगी तो मिल गई, ऐसा कुछ। क्योंकि भाई यहाँ तो चलो आया नहीं था, नहीं तो कोई स्टूडेंट कह सकता था सर कितने शेयर आए ये नहीं बताया, कितने लोगों ने वो करा है। तो कह रहा हूँ क्वेश्चन सब कुछ बताता है। कह रहा सारे अप्लाई हो गए और सारे allot. By the way Vishu Limited वाले में तो भाई 30,000 लोग आ गए हैं, ठीक है। तो सबको पता है ओवर सब्सक्रिप्शन। बेटा अगर इन्होंने ओवर बोला है ना तो प्लीज ये मेरे को ट्रीटमेंट बताए, नहीं तो मैं फिर अपने हिसाब से करूंगा। What is the treatment sir? Allotment ना मेड कर देना pro rata के बेसिस पे। और यहां क्या लिखा है, ऑल द एप्लीकेंट, मतलब कोई रिजेक्शन नहीं। मैं यही सुनना चाह रहा था यार। अगर आप कॉलेज के लिए आगे जाके अप्लाई करते हो, Application फॉर्म भरते हो, तो यू आर एप्लीकेंट। आधार के लिए भी अप्लाई करता हूं ना अगर मैं, तो मैं एप्लीकेंट बना हुआ हूं। अब गवर्नमेंट का डिसीजन है, पता नहीं क्या होगा क्या नहीं होगा, जो जिस चीज के लिए भी आपने अप्लाई करा है। एक तरफ एप्ली-, एप्लीकेंट्स, ख्वाब है यार ये, दिस इज Allotment. तो मैं ये कहना चाह रहा था भाई 30,000 एप्लीकेशंस आई हैं, 30,000, पर आप पे 20,000 ही शेयर हैं। केस चला गया ओवर वाला। और यूं कह रहे हैं हम नहीं भाई सबको ही शेयर दे दो। बढ़िया जो लेजेंड्स होंगे ना वो कहेंगे ऐसे कैसे दे दें भाई, शेयर ही 20,000 है। पर उससे बड़े जो लेजेंड्स होंगे वो कहेंगे रुको, एक रेशियो क्रिएट करते हैं। देखो भीड़ मत लगाओ भाई, सब सुनो एक सेकंड, एक सेकंड। राम, तुमने 3 शेयर अप्लाई करे ना, मैं तुम्हें 2 शेयर दे रहा हूं, किल्लत चल रही है कंपनी के अंदर, बहुत लोग हैं भाई अप्लाई करने वाले, तो हम मना किसी को नहीं कर रहे, पर जिसने कुछ ज्यादा ही अमीरी दिखाई है, ज्यादा ही शेयर मांग रहा है, ये लो ना। कोई एक था, इसमें से कोई एक बंदा है, सोचो इस पूरा बेटा झुंड होता है, ये ग्रुप होता है, इसमें से कोई एक बंदा है राम, या फिर ए पर्सन है, 10,000 अप्लाई करे, कह रहा 10,000 चाहिए मुझे। देखा जाए तो मेरी कंपनी का तो आधा 50% ओनरशिप चाह रहा है ये, मेरे पे शेयर ही 20,000 है, ये सा-, कह रहा है मैं खरीदूंगा भाई सारे, 10,000 खरीद रहा हूं, बाकियों को हिस्सा नहीं मारेंगे भाई।
10,000 वालों को मैं कह रहा हूं रुको, आपको कम मिलेंगे बेटा, ठीक है ना, इन्हें कम मिलेंगे। हाँ यार यहाँ फ्रैक्शन में टूट जाएंगी चीज़ें, तो 9,000 जो अप्लाई करता है मेरी कंपनी में उसे कंपनी बस 6,000 पकड़ाएगी। दिस इज द रेशियो, है ना। तो थ्री टू टू की आ रही है sir ratio without any rejection. इस वजह से तुम्हारे भाई ने इस पूरे पे ही चला दिया। अभी कभी कभी कहेगा 6,000 रिजेक्ट कर दिए और बाकी पे pro rata चलाया है, तो हम भी कर देंगे भाई फिर ट्रीटमेंट। तो ये हमें बताएं बेटा, थ्री टू टू पे चल रही हैं चीजें। अब कह रहा Sunil ना, रुको, ये Sunil अनिल सबके बारे में सुनेंगे, पर एक बार फटाफट से डिमांड चेक करो। सर नहीं मांग रहा जनरल एंट्रीज, नीचे कुछ MCQs आपका वेट कर रहे हैं, इन्हें करेंगे एग्जाम्स में ना। फटाफट से ऐसे रेशियो बना लेना आप लोग और फटाफट से ये Balance निकालना। देखो जिन पॉइंट्स पे तुम्हें काम करना है, Balance चाहिए हमें, pro rata आते ही वो भी ऑल द एप्लीकेंट्स, रेशियो चाहिए तुम्हारे भाई को। अब कोई जनरल का फॉर्मेट नहीं चाहिए मुझे, करते हैं आओ स्टार्ट। कोई पर्सन है जिद्दी, कह रहा Sunil who applied, जिसने कभी अप्लाइड करे थे, सच बता रहा हूं भाई ये नाम ही बहुत कुछ कह देता है। अप्लाई तो 600 करे थे और इसने ना Allotment मनी नहीं दी। इनकी बातों में मत आना अभी। कह रहा इसने ना Allotment मनी नहीं दी, कोई बात नहीं। और वाइल कह रहा जबकि ऋषभ, अरे रुको मैंने तो अभी Sunil को ही नहीं समझा सही से। Sunil पे इन्होंने ऐसे कैसे कीचड़ उछाल दी कि इसने Allotment नहीं दिए। आओ इसे थोड़ा फिल्टर करते हैं इस बात को, ध्यान से देखते हैं एक बार। अगर मैं बात करूं Sunil के बारे में तो थ्री टू टू पे चल रही थी मेरी pro rata की रेशियो कंपनी में। जो 3 के लिए अप्लाई कर रहा है, ये बातें यूं है, 3 के लिए अप्लाई कर रहा है तो हम जी 2 शेयर पकड़ा रहे हैं उसे। ये लो मैं कंफ्यूज कर रहा हूं आप लोगों को, बताओ 6 शेयर अगर कोई अप्लाई कर रहा है तो उसे कितने शेयर दोगे? सर 4 दे देंगे। हाँ रेशियो वही मैनेज चल रही है भाई। दिस इज द, क्यों यही क्यों लेता हूँ, कहते हैं ना जहाँ जब तक काटते रहो जब तक कटता नहीं है, है ना, डिप्लीट करते रहो जब तक। तो this is the smallest unit. अब ये आगे फर्दर डिवाइड नहीं होंगे। और किसी ने 9 मांगे, देखो मैं ऐसे कर रहा हूँ, इसकी 3 से कर देता हूँ, यहाँ पे भी शर्त है 3 से ही चाहिए मेरे को मल्टीप्लाई। क्यों? सेम टेबल से काटना होता है ना, कोई एक पहाड़ा जो इन दोनों को काट जाए तो वापस यही बनना चाहिए। बेटा वो यूं कह रहा है कि 600 शेयर अप्लाई करे थे Sunil ने, मैं कह रहा हूं अलॉट कितने हुए होंगे उस पर्सन को। यहां पे मल्टीप्लाई हुई 2 से, 0 0 तो यूं ही लगाते हैं हम लोग। हाँ भाई यहां पे भी करवाओ 2 से और 0 0। सर 400 शेयर अलॉट करें तुमने उसे।
देखो इतना सिंपल है। अरे 600 शेयर जो अप्लाई कर रहा था Sunil, Application 40 की, तो उसने तो 600 शेयर के हिसाब से Application मनी दे दी होगी, जबकि तुमने उसे बस 400 शेयर दिए 40 के हिसाब से। कुछ बच्चे कहेंगे सर 200 शेयर पे ना 40 के हिसाब से हमने ना ज़्यादा पैसा रख लिया है, मतलब एडवांस, और वापस भी नहीं करा। कहाँ लिखा पूरे क्वेश्चन में कि रिफंड करा है? क्या कहा था तुमने? तुमने कहा था कि ना हम एडजस्ट कर देंगे। सर इस क्वेश्चन में तो नहीं लिखा एडजस्ट। इट्स ओके, जब नहीं बताया रिफंड तो एडजस्ट मानते हैं। क्यों मानते हैं? क्योंकि ना हम पे एडवांस पैसा आ गया, फ़ोन पे बात हुई हमारी, मैंने कहा भाई ऐसे ऐसे हुआ है, एक काम करना आप ना Allotment, भाई फिर से आप हमें पैसा ही दोगे तो वो पैसा ना एडजस्ट कर देंगे। वो कह रहा अच्छा मुझे ये बताओ सीधी सीधी बात, Allotment पे कितना पैसा देना है मुझे? मैंने कहा यार देख 400 शेयर अलॉट हुए हैं भाई आपको, तो हमारा फर्ज है हम Allotment पे ही मांगेंगे। Allotment मनी कितने की है सर? सिक्सटी रुपीज़ मांगना है आपको। ठीक है मैं सिक्सटी रुपीज़ मांग रहा था, और ये देखो मेरा कोई स्टूडेंट ना 600 शेयर पे सिक्सटी रुपीज़ मांगने लग गया Allotment के। फिर उसने एकदम फ़ोन पे धमकाया, कह रहा क्यों भाई शेयर तो मैंने 600 अप्लाई करे हैं ना, तुमने तो शेयर ही मुझे 400 दिए। हाँ जी Allotment पे मांगते हैं। ये बिल्कुल इसकी तरह है, तुमने ना 3 सेल फोन्स के लिए बुकिंग करी थी, हाँ कोई कुछ छोटी सी अमाउंट से बुकिंग कर दी थी। उस दुकानदार ने क्या कहा, जैसे शायद रियलमी के फ़ोनों पे होता है, शायद एम आई वगैरह पे, उन्होंने कहा नहीं यार अभी 1 ही मिल पाएगा मार्केट में और बाकी का पैसा आपको देना है इस फ़ोन पे, ठीक है ना, रहती भी थी अमाउंट तो एडजस्ट हो जाता है ऐसे में। चलो बाय द वे 400 शेयर्स पे 60 के हिसाब से कितना पैसा इसे भेजना चाहिए था सर? 24,000 रुपये देने चाहिए थे इन्हें, है ना सर? जनरल की तो आप मना कर रहे हो, वर्किंग नोट पे नहीं करवाओगे कैसे? भाई करवाएँगे यार, ठीक है ना, लिखवा दूँगा। तो आओ इसे सस्पेंस ही रखते हैं भाई, 24,000 रुपये लेने थे, अभी सस्पेंस रखता हूँ। देखो भाई पहला डिमांड क्या चेक करूँ, क्या है हमारी first sir allotment money due but not receive. Due but not receive बहुत बढ़िया है यार, बढ़िया कैसे? आपने ड्यू करी होगी ना Allotment, मांगी तो होगी ना सबसे। हाँ सर हमने ऐसा सीखा है, पूरे से मांगो और फिर धोखा खाओ। देखो ड्यू करी बट नॉट रिसीव, नहीं मिली Sunil से, वो कितना पैसा है जिस पे तुम कहोगे Sunil ने पैसे नहीं दिए? बताओ Allotment मनी पे कितने पैसे नहीं दिए? देखो स्टूडेंट जब यहाँ से ठीक होता है, कहता नहीं ठीक है अप्लाइड पे नहीं मांगूंगा, वो कहता ठीक है अलॉट इतने करे, सर 24,000 नहीं दिए इसने। मैंने कहा था ऐसा कोई नहीं कहेगा, किसी पे उंगली उठाने से पहले ये कोई नहीं कहेगा 24,000 नहीं दिए इन्होंने। और ये लोग, ये लोग शायद 24,000 का आंसर बना के देंगे, नहीं दिया, चलो क्या कहोगे, एडवांस लेस करके। आओ बेटा इसी पे वर्किंग नोट चलाते हैं, इसी से उठाएंगे वही information. The calculation of allotment money की कैलकुलेशन चल रही है यहाँ। ड्यू, इनकी सेंस वही वर्ड यूज करो, ड्यू, हमने ड्यू तो करे but not paid by Sunil, वो पैसा बताएंगे। मुझे ऐसा लग रहा है ये कुछ और मांग रहे हैं, पर इट्स ओके, इनका केस संभालते हैं Sunil का। Application money, Application money, sir आवाज को क्या हो गया आपको? Application money received on how many sir? 600 shares, क्योंकि ना इन्होंने 600 shares पे वो एप्लीकेशन फॉर्म कितने रुपीस दिखा रहा था यार, 40 रुपए, तो 40 के हिसाब से इन्होंने हमें अमाउंट दी। हाँ भाई यहाँ पर्टिकुलर सेंस होता है और वहाँ अमाउंट। 6 4 जा पता है मुझे बस, फिर तो जीरोस गिननी है और एक कॉमन सेंस भी लगानी है। सही में 24,000 के आसपास बैठेगा, हाँ भाई 2400 नहीं बैठेगा ना, दो लाख चालीस बैठेगा, है ना। I hope यार आप समझ पा रहे होगे। Done application but required application money. कुछ भी बनाओ जिन्हें नहीं समझ में आता, इलस्ट्रेशन चेक करो वहां की लैंग्वेज कैसी है। Required application money only 400 share पे ही हमें एप्लीकेशन मनी लेनी चाहिए क्योंकि 400 ही शेयर दिए हैं। तो sir this is 16,000। By the way, by the way यहाँ डबल लाइन नहीं आएगी यार। अब देखो मैं फाइंड आउट क्या करने वाला हूँ। सर एक्सेस एप्लीकेशन मनी बताओ कितनी एक्सेस एप्लीकेशन। देखो यार कितना सिंपल है सर, 200 शेयर पे 40 के हिसाब से ज़्यादा पैसा भेज दिया, यानी कि 8,000। हाँ यार डबल चेकिंग करा करो आप लोग, 24 में से 16 भी घटा लो, 8 आ जाएगा वापस। ठीक है भाई, अब मेरी सिरदर्दी है यार ये 8,000 रुपये मैंने ना तो वापस करे। कोई नहीं, तुमने क्या कहा था कि जब आप Allotment दोगे, देखो Allotment मनी ड्यू मांगी ऑन, लॉयल हो जाओ, बिल्कुल ऑनेस्ट हो जाओ, 400 शेयर पे मांगना। हाँ वो बात अलग है, देखो 400 का ब्रेकडाउन कैसा है सर, 30 रुपए तुम्हारे फेस वैल्यू के, और 30 रुपीज तुम्हारे प्रीमियम के। बताओ कंपनी का पहला फर्ज क्या है, कौन सा पैसा वो पहले वसूल करना चाहती है, एक्स्ट्रा वाला या नहीं भाई जितने का शेयर है, तो फेस वैल्यू पहले पूरा किया जाता है, ये बात ध्यान रखना, ठीक है ना यार, फेस वैल्यू की प्रायोरिटी ज़्यादा है। इसी तरह से 60 से होने वाली है मल्टीप्लाई वैसे तो, हाँ फुल फ्लैश 60 से होएगी। बाय द वे कुल मिला के सर आप 24,000 रुपये मांगना चाह रहे हो, हाँ भाई 12,000 देके यार वैसे फेस वैल्यू है और दिस इज प्रीमियम, डन। तुम मांगना चाह रहे हो 24,000 रुपये, वैसे तो उसने Allotment नहीं दिया, कोई ये नहीं कहेगा 24,000 नहीं दिए, लेस करो, पहले से 8,000 आए हुए थे 24,000 में से। अच्छा सुनो, फेस वैल्यू का पैसा पूरा हुआ या नहीं, एक काम करते हैं पहले ऐसे देख लेते हैं, 24,000 आने थे भाई तेरे, अच्छा तेरे 8,000 पहले से आए हुए थे, ठीक है यार तेरे 16,000 नहीं आए हुए। According to me this is the calls in arrears या फिर allotment money not paid by the Sunil. अब इसे आओ फिल्टर करें भाई। सर फिल्टर कैसे, ध्यान से समझना। हाँ भाई 8,000 एडवांस आया हुआ है, 12,000 का पेमेंट पूरा कर पाएगा ये? नहीं कर पाएगा। मैं तो यार इस, इसे ना ऐसे लिखना चाह रहा हूँ यार, 12,000 को 8,000 प्लस 4,000, तो सर 4,000 का फेस वैल्यू नहीं दी इसने। देखो इस 16,000 को समझो, 4,000 की तो फेस वैल्यू नहीं दी और सर 12,000 का पूरा प्रीमियम नहीं दिया इसने। ये है भाई इसकी कंट्रोवर्सी 16,000 की, ये है। तो कुछ फेस वैल्यू पूरी हुई, हाँ वो एडवांस आया हुआ था 8,000 का, वो पूरा हुआ। यार अभी तो ना सिनेरियो है ये, अभी भी टिक नहीं लगाएँगे, समझेंगे पहले। बाय द वे जनरल नहीं चाहिए इन्हें, यू कैन बेटा आप वर्किंग नोट में समझा सकते हो, शीट पे अपने अंदाज में समझाना बस। एक अंदर की बात अगर शायद आपके अंदर है, सर पूरा करना पड़ता है क्या क्वेश्चन, तो आज का आंसर यही है कि नहीं भाई पूरा नहीं करना होता, फटाफट रेशियो पिक करो, कंट्रोवर्सी जिसकी पूछ रहा है वो करना है, पूरा नहीं करना। Application की जनरल एंट्री पास नहीं करनी। पर शायद Application पे पैसा कितना आया जिसे मैं बचा सकता हूं उससे काम है, क्योंकि फॉरफीचर करवाएगा, जब्त कितना कर सकते हैं पैसा। बाय द वे आओ क्या रहा allotment money due but not receive from Sunil से कितना पैसा नहीं आया भाई? सर अकॉर्डिंग टू मी 16,000 नहीं आए, जिसमें सारा प्रीमियम नहीं दिया और 4,000 की फेस वैल्यू नहीं दी, 12,000 की लेनी थी फेस वैल्यू, 8,000 एडवांस में कट गए। ठीक है चलो वही अगला करते हैं।
अब नीचे आते ही ना, अच्छा दो है ना बंदे इसमें, Sunil है और एक और है ऋषभ है, ठीक है। अब वो कह रहा भाई Allotment बताओ कितने की रिसीव होगी, अभी करते हैं इसे, नो इशू। पर मैं ये देखना चाह रहा हूँ वो ऋषभ ने Allotment मनी दी है या नहीं दी। वाइल, जबकि देखो वाइल अगर लग रहा है ना तो मुझे ऐसा लगता है ऋषभ इधर जाता होगा और Sunil उधर जाता होगा। क्या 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 कह रहे हो सर? मतलब दोनों की ना विपरीत वाली स्थिति है। ऋषभ ने होल्डिंग, अच्छा ऋषभ पे ना 200 शेयर होल्ड करता है भाई। जिन्होंने मेरी पहली वीडियोस देखी है ना, वहां लिखा था कभी अलॉटेड, मैंने कहा था अलॉटेड का एक और वर्ड चल सकता है सिनोनियम में, मैंने कहा होल्डिंग। ऋषभ ने बताओ अप्लाई करे 200 या नहीं, इसे 200 मिले। होल्डिंग लिखा है मतलब सर 200 शेयर मिले हैं इसे। पता लगा लूंगा थ्री टू टू की रेशियो से अप्लाई कितना करा होगा इसने। By the way paid the first and call money दी इसने, ये कुछ विपरीत चलेगा, ठीक है। First and final दे दी तो दिक्कत क्या है, paid the first and final with allotment. Sir allotment के साथ ही अगली कॉल भी दे गया अच्छे लोग, तो मुझे इस बात से फर्क पड़ता है क्या? आप बताओ। फिलहाल नहीं, मेरी सुनोगे तो हाँ। क्यों? अरे Allotment पे First and Final का भी पैसा आ गया, हाँ बैंक अकाउंट बढ़ गया होगा बेटा, संभाल लेंगे, नो इशू, तुम असली चार्टेड अकाउंटेंट हो। इनकी आगे की भी सुनते हैं एक बार। कह रहा Sunil के शेयर फॉरफिटेड, तो यहीं रुक जाऊंगा क्योंकि वो तो अगली स्टेज है। बाय the way अब आपके टीचर और आप हम सब ये पता लगाने वाले हैं आखिर Allotment पे पैसा कितना आया। बेटा मेरा बहुत मन है कि नहीं मैं Allotment पहले ड्यू करके दिखाऊं, तो मैं कर रहा हूं, आप मत करना। पहले ना कंपनी ड्यू करती है, मतलब मांगती है। क्यों? पहली एंट्री में तो बैंक डेबिट हो रहा था, जब तो एकदम पैसा जाते हैं। अरे जिसने अप्लाई करा था, तुम्हारे शेयर खरीद रहा था, वो कुछ अमाउंट दे दी उसने, अब तुम्हारा हक बन गया है उस पर, अब आप मांग सकते हो। बेटा एक बात बोलूं, या तो आप वी आई के यूजर हो या आप एयरटेल के हो गए, जो भी है सिम जियो की, तुम जब उसके सब्सक्राइबर हो एक तरह से, तो कंपनी क्यों मैसेज करती है आपको जब आपका रिचार्ज खत्म हो जाता है? अब वो हक जताती है बेटा कि ये हमारा पर्सन है। तो जब मैंने 20,000 शेयर इशू कर दिए थे, मैंने तो एप्लीकेशन वेबसाइट पे ऐड चलाया था, लोगों ने खरीदा तो बैंक करा डेबिट। अब अगली कॉल हम मांग रहे हैं भाई। सर समझ तो आ रहा है पर थोड़ा कम। बेटा यही रीजन है पहली एंट्री में बैंक डेबिट होता है, जबकि बाकी की जो भी एंट्री है उसमें हम पहले मांगते हैं कि भाई Allotment का पैसा भेज दो यार, आपने अप्लाई करा था। मांगते हैं और फिर रिसीव करते हैं, मांगते हैं, ये देखो First and Final मांग रहा हूँ, हाँ भाई एसेट होता है इसलिए डेबिट होता है, मांगता हूँ फिर रिसीव करता हूँ। वो बात अलग है रिसीव करने में धोखा भी खाता हूँ।
आओ सबके सब धोखा खाए, है ना। चलो भाई, शेयर Allotment अकाउंट डेबिट, क्योंकि है ये मेरा एसेट, क्योंकि उन लोगों ने खरीदा है मेरा वो जो शेयर है। मैं तो भाई अपने बाकी की अमाउंट मांग रहा हूँ, और नहीं देनी तो फिर हम भाई फॉरफीचर करके अच्छे लोगों को रीइश्यू करें। हाँ भाई कुछ पैसा भाई वो बाकी की अमाउंट रहती थी। बताओ कितने शेयर होल्डर से मांगोगे? जितने शेयर आपने इशू करे, यानी कि भाई वो हेलो 20,000 शेयर होल्डर्स, वो आपके ना बाकी की अमाउंट आनी थी जी 30 रुपीस, क्योंकि भाई मैं तो अपनी एक सेकेंड वो 100 रुपीस का ड्रीम देखा था ना मैंने, तो 100 रुपीस की फेस वैल्यू उसमें से तो 40 आए हैं पहले। अब आज मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि बाकी के 30 भी आए, और भाई इसके साथ ना एस पी आर उठा हुआ है यार, 20,000 शेयर होल्डर वालों से 30 रुपीस का प्रीमियम भी लेना है। ये मैंने ऐसे ही लिख दिया पी, मैंने कहा दोनों सेम से हो जाएँगे ना, डन। हाँ भाई बताओ एक्सपेक्टेशन क्या कहती है? सर एक्सपेक्टेशन ये कहती है कि 20,000 शेयर होल्डर वालों से 60 रुपए की कॉल करवा दो, डन। सिक्स टू जा ट्वेल्व होता है, बट अब की बार रकम ज़्यादा बढ़ेगी, 4 हो गया 5 हो गया, done. It sound like 12 lakh rupees. हाँ भाई, क्योंकि 20,000 की 6 से ही करते हो तो ही एक लाख बीस आ जाता है, उसका 10 गुना ओवर। तो मैंने कहा कि भाई 12 लाख रुपए आएँगे, तो वो कह रहे हैं ऐसे कैसे आएँगे भाई? कुछ नहीं, 6 लाख रुपीस तो फेस वैल्यू शेयर कैपिटल में जाएगा और बाकी के 6 लाख रुपीस एस पी आर। क्या एस पी आर पूरा हो गया मेरा? सोचो। हाँ सर, क्योंकि और कहीं से कहीं तक एस पी आर था नहीं सर, डन। एक बात बोलनी थी, सोचो जिस कंपनी ने 20,000 शेयर इशू करे हैं और 100 रुपए का कह रही थी एक है, सोचो वो कितनी शेयर कैपिटल बनाना चाह रही है। कौन बताएगा? सर रुको, जीरो गिनते हैं भाई। दिस इज 20 लाख रुपए बनाना चाहती है वो, तो कोई बड़ी बात नहीं है अगर 12 लाख रुपए आ रहे हैं Allotment पे। कौन बताएगा Application पे कितना आया होगा? नहीं वैसे तो ज्यादा आया है, मतलब फेस वैल्यू के हिसाब से कह रहा हूँ यार। हाँ वो जो सेकंड एंट्री नहीं करते, वो बैंक अकाउंट डेबिट करके जो आप वो ट्रांसफर करते हो, तो उसमें शेयर कैपिटल कितना क्रेडिट हुआ होगा ये कह रहा था मैं, क्योंकि बाकी का तो एडजस्ट हुआ है, Allotment लिखा होगा हमने, बाकी जो ज़्यादा आ गई अमाउंट। तो 20,000 रुपये सर 40 के हिसाब से लिए होंगे पैसे।
सर 8 लाख रुपए वहाँ बने इसके, 8 लाख रुपए यहाँ का हकदार है Application, then Allotment पे 6 लाख रुपीज ही आए हैं बस फेस वैल्यू के, और First and Final पे फिर से अमाउंट आएगी, शायद 6 आ जाएगी। तो सोच के देखो 12 लाख रुपए और टॉप वाला कितना है सर 8 लाख, तो भाई 20 लाख रुपए भी बन गए, है ना। प्लीज ध्यान रखना भाई। चलो तो सर अब हम धोखा खाएँगे। देखो बैंक अकाउंट डेबिट, ये वाली बातें जो हम यहाँ लिखेंगे ना, ये वर्किंग नोट में बयां करते हैं जब कुछ ज़्यादा ही हो जाता है। देखो यार सर 12 लाख रुपए हम सोच रहे थे आएँगे, पर किसी ने ये नहीं सोचा कि वो जब तुमने प्रॉमिस करा था Application ज़्यादा ली थी तो तुमने क्या प्रॉमिस करा था कि ठीक है बाद में पैसे मत भेजना। मैं उसकी जर्नल एंट्री क्रिएट करता हूँ। जब वेबसाइट पे ऐड चला रखा था मुझे क्या पता यार 30,000 लोगों ने सब्सक्राइब कर लिया 40 के हिसाब से, पेमेंट हो रही थी, Application फॉर्म ये दिखा रहा था उस टाइम तो कुछ नहीं, अबे यार उस टाइम तो कुछ नहीं, मेरा बैंक एकदम बूस्ट हो गया भाई, बैंक बढ़ गया, पर जवाब हर एक पैसे का देना पड़ता है, ऐसे मत सोचा करो कि चलो भाई बैंक अकाउंट डेबिट हुआ, कोई बताएगा कितने रुपीस से सर? 12 लाख रुपए शायद, यस हाँ 12 लाख से हो गया। वो बात अलग है मैं हकदार ही सिर्फ कुछ का हूं। ये देखो शेयर कैपिटल में कितना जाएगा सर, 20,000 शेयर हैं और 40 के हिसाब से sir this is only 8 lakh rupees जाएँगे। जवाब दो वो बाकी का 4 लाख। क्या क्वेश्चन रिफंड कहता है? नहीं, थोड़ा तबियत से करता हूं इसे यार। Application की सच्चाई, ज्यादा अमाउंट उठाई और फिर कुछ ही शेयर कैपिटल में ही जा पाएगी भाई, शेयर ही 20,000 है। कई बार मैंने जब मेरे पास सबसे पहले जब आया था 12th में ये सब, तो मैंने कहा यार 30,000 कर देते हैं ना, फिर ज़्यादा ही कर देते हैं, ज़्यादा कैपिटल बढ़ जाएगी। तो फिर समझा यार चीज़ों को, नहीं ऐसा नहीं होता। 5 लाख का लोन लेना चाह रहा था बैंक से, बैंक कह रहा है नहीं 10 लाख का ले लो आप, तो आप शायद समझ पा रहे होगे, डन। अरे बाकी के पैसे का जवाब दो भाई। क्वेश्चन में अगर रिफंड आ जाए कभी एग्जाम में कि excess all Application money refunded, वो कहेगा ही नहीं रिफंड, वो कहेगा रिजेक्ट कर दिया। अबे रिजेक्ट का मतलब बाकी के पैसे दो। By the way, by the way यहाँ तो बाकी के पैसे मत भेजो, वो इतने अच्छे शेयर होल्डर हैं, वो कह रहे हैं सर हम Allotment पे भी तो देंगे ही आपको, तो हम कम दे देंगे, मतलब एडजस्ट कर लेंगे हम वहां पे, है ना भाई। अगले ये बिल्कुल देसी चलता है भाई आसपास सब कि नहीं मैं अगले महीने भी तो पैसे भेजूंगा ही, तो आप रिफंड क्या कर रहे हो, अगली फीस में एडजस्ट हो जाएँगे। चलो तो by the way this is भाई 4 लाख का प्रॉमिस। ये 4 लाख रुपए आए कैसे होंगे? देखो 10,000 Applications आ गई थी ज्यादा, दादा वो 40 रुपए के हिसाब से पेमेंट कर रहे थे, तो 4 लाख रुपए तो आएंगे है नहीं, अब 4 लाख तो आएंगे नहीं, डन। और अभी धोखा भी तो देखा था सर, और कितने नहीं आए थे? देखो एक्चुअल पता करा, पहले तो हमने उंगलियां उठा दी, भाई 24,000 नहीं दिए तूने, फिर उसने कहा पीछे का एडवांस चेक करो, फिर मैंने कहा भाई 16,000 नहीं दिए तूने एक्चुअल, तो 16 नहीं आएंगे, बेसिकली लेस होता जा रहा है। कह रहा हूँ ना दुनिया में सब टाइप के लोग हैं, क्या पता किसी ने First and Final का भी दे दिया हो एक ही बार में, होता है यार ऐसा। तो आओ प्लस करेंगे, First and Final का Balance कितना आ रहा था सर? 30 आ रहा था, ठीक है यार। अच्छा वो बंदा जो है, देखो होल्डिंग मुझे कह रहा है, भाई बड़ा प्यारा क्वेश्चन है यार, होल्डिंग मुझे कह रहा है कि 200 शेयर ही हैं उस पे, एक्चुअल 200 शेयर ही हैं उस पे, तो 200 शेयर पे 30 रुपए के हिसाब से जो First and Final भेजनी थी कभी, वो आज ही दे दी। बताओ कितने दिए होंगे उसने सर? 6000। उसे देने भी 6000 चाहिए। सोचो 200 ना होल्ड करता है वो, होल्डिंग 200 होल्ड करता है। कौन बताएगा कि उसने अप्लाई कितना करा होगा, अप्लाई कितने शेयरों के लिए किया होगा? कोई शेयर ही बता पाएगा भाई ये? हाँ भाई 300 के लिए। क्या रेशियो मैनेज कर रही है? हाँ जी सर, हाँ जी हाँ जी हाँ जी, दो जीरो से दो जीरो कटी और आगे कभी ये अब कट नहीं रहे, तो यही रेशियो बन गई three to two. By the way सच बात बोलूं, 300 शेयर पे कभी इससे पैसे मत मांगना, क्योंकि वो ख्वाब थे इसके। वो होल्डिंग वर्ड क्या बता रहा है सर, आज इस पे 200 शेयर हैं अलॉटेड। सर ठीक है, हमें समझ में आ गया। हाँ भाई तो 6000 रुपये प्लीज रिसीव कर लो Allotment पर ही। This is the received वाली है, ये वाली जो स्टेज है। चलो बैंक अकाउंट डेबिट हो रहा है, डन। भाई क्रेडिट क्या करूं, क्या करते हो? पहले तुमने उसे एसेट माना था ना, पैसा आएगा किसी मीडियम से, तो आज उसे क्रेडिट करो। पर दुख की बात यह है आप पूरे से क्रेडिट नहीं कर पाओगे 12 लाख से। क्यों? क्योंकि 12 लाख रुपए नहीं आए। बाय the way चलो पहले इसे सॉल्व कराता हूँ। This is 8 lakh rupees. देखो भाई यहाँ ना गड़बड़ी देखी है हमने, क्योंकि यहाँ लाखों पे बात होती है, फिर ये हज़ारों पे आती है, फिर कैलकुलेशन खराब हो जाती है। This is 8 lakh. 8 lakh में से सर 16 लेस करना है और 6 प्लस करना है, तो क्या मैं 10,000 से नहीं खेल सकता? माइनस सोलह प्लस सिक्स, हाँ जी माइनस टेन करना है अल्टीमेट। देखो अब इसमें भी गलती करते हैं हम लोग, 8 लाख आ रहा था ना, अरे 7 लाख नब्बे आएगा भाई, क्योंकि 10,000 वहां से रकम टूटेगी। ठीक है, पहले इन हजारों वालों को भी आपस में लपेट सकते हो आप लोग, जैसे मर्जी कर लो। भाई ये हमारी बुरी किस्मत है कि जितना हक जताया था 12 लाख रुपए मार्केट में आने चाहिए थे, वो नहीं आए, क्योंकि क्रेडिट सिर्फ अभिषेक इतने से ही कर पाए। डन। एक जगह और क्रेडिट हुआ था ये देखो चार लाख से चार लाख में सात लाख ऐड करना सर, ग्यारह लाख नब्बे हजार, ग्यारह लाख नब्बे हजार, तो पूरे से नहीं हो पाया क्रेडिट, है ना। एक चीज़ और करनी थी मुझे, देखो ऐसे तो मैं मिसकंसेप्शन में जी रहा हूँ, बोल लेता हूँ यार मैं, हो जाता है कभी कभी। कॉल्स इन एडवांस भी तो दिखाओ कितने, छः हज़ार रुपये। तो पर्सनली मुझे ऐसा लगता है सेवन लाख दिस इज, रुको छः हज़ार एट्टी फोर तो यहाँ दिखाओ और बाकी की सिक्स थाउजेंड, क्योंकि अभी ऐसा लग रहा था Allotment का ही पैसा है, फिर समझ में आया नहीं भाई ये तो कॉल्स इन एडवांस है। भाई जो इतने छोटे चैनल को सपोर्ट कर रहे हैं, देख रहे हैं, सपोर्ट तो वर्ड बहुत बुरा लगता है मेरे को। हाँ भाई तुम लोग शेयर फर्स्ट एंड फाइनल भी लिख के आ सकते हो एग्जाम में कि भाई फर्स्ट एंड, क्योंकि बच्चा कहेगा कॉल इन एरियर का जिक्र नहीं था तो कॉल इन एडवांस क्यों आया। तुम सिंपल लिख के आ सकते हो share first and final call का पैसा ज्यादा आया छह हजार रुपये, दोनों को मिलाकर ठीक है सेवन लाख नाइन्टी। अब देखो सिस्टम चेक होने के लिए जा रहा है सर, बारह लाख रुपए डेबिट थे एसेट के नाम पे, पर क्रेडिट हो पाए सिर्फ seven lakh eighty four. It's okay, it's okay, क्योंकि बाकी के चार लाख ये रे क्रेडिट हुए हुए, चार लाख से क्रेडिट और यहाँ सेवन लाख एट्टी फोर से credit, it's all about eleven lakh eighty four, ग्यारह लाख चौरासी हजार से तो क्रेडिट हो गया। जो तुमने कभी एसेट बनाया था ना अपने सपनों में, बारह लाख रुपए से डेबिट करा था एसेट के नाम पे और इतना पैसा आ गया, कितना नहीं आया, गैप कितने का है, सोलह हजार रुपये नहीं आए। तो वो ये बातें बता तो दी थी यहाँ पे सोलह हजार नहीं आए, तो क्लियर भी हो रहा है भाई कि सिक्सटीन इस नाम के नहीं आए। हर कोई, हर कोई ऐसी पता लगाता है कि जितने से डेबिट हुआ था क्या उतने से क्रेडिट हुआ, नहीं हुआ। वो बात अलग है, ऐसे कंपेयर करते हैं हम लोग कि कुछ तो पहले से क्रेडिट था, पहले ही आ गया था, इसे, इसे लायबिलिटी माना था भाई कि पहले से आ गए पैसे, तीन महीने बाद देने थे Allotment तो, ठीक है क्रेडिट माना। हाँ जब हक हुआ ना ब्रो, जब हक की बात आई तो फिर हमने डेबिट करा, तीन महीने बाद मैंने डेबिट करा कि जी एसेट है मेरा, फिर एडजस्ट हुआ। देखो मैं अगली कॉल ना हमेशा क्रेडिट करके चलता हूँ यार, क्योंकि फर्स्ट कॉल तो मांगी नहीं अभी, वो तो दिसंबर में मांगनी थी। सोचो जब देखो समय समय की बात है, जब दिसंबर आएगा ना share first and final debit करूंगा हक से, क्योंकि एसेट है ना। पर आज देखो लायबिलिटी मान रहा हूँ, ये बिल्कुल इसकी तरह है, अभी अगस्त चल रहा है और मेरे पे अक्टूबर की फीस आ गई तो लायबिलिटी है, पर अक्टूबर निमट गया और वो बच्चा आया है रेगुलर कोचिंग में तो वो हक बन गया फिर, ठीक है ना।
भाई एक्सपेरिमेंट करते रहो, मैं तो कह रहा हूँ या तो बोर होते रहो कि सर इतना बड़ा क्वेश्चन आप बना रहे हो, बड़ा है छोटा, या फिर कॉल इन एरियर करके एडजस्ट करके दिखाओ इसे कि सर कुछ पैसा अगर कॉल इन एरियर में जाता तो क्या होता। बाय द वे Allotment पे पूरा पैसा कितना आया सर? सात लाख नब्बे। बेटा आपको नीड नहीं है एग्जाम में जनरल बनाने की, तुम ऐसे ही प्लस माइनस करना, नहीं तो वर्किंग नोट में करना। सर सेवन लाख नाइन्टी कहीं ऑप्शन में है? नहीं है यार। अबे यार गलती कर दी यार। यार देखो ऐसा है, सारी चीज़ें सही है, मतलब देखो अगर इसकी जनरल होती ना कभी पास तो पक्का सेवन लाख नाइन्टी ही बैंक से उठेंगे, पर अब चीज़ें क्लियर हुई मेरे को भी। वो कह रहा है Allotment मनी बतानी है, Allotment मनी कितनी आई आज तक, Allotment मनी मैंने कितने से क्रेडिट करी, कितने से क्रेडिट करवाई आज तक, सेवन लाख एट्टी फोर से। सर वो छः हज़ार रुपये क्यों बता दिए तुमने, क्यों अभी कंफ्यूज हो रहे थे आप? छः हज़ार रुपये तो First and Final के हैं, वो नहीं पूछ रहा, सिर्फ Allotment कह रहा है कि Allotment कितनी आई। तो वो यार इतना सिंपल है, बारह लाख मांगी थी, चार लाख पहले से आई हुई थी, सोलह हजार किसी ने दी नहीं, फिल्टर करी उस अमाउंट को, तो Allotment मनी ही बोली है, मैं बस यहीं तक रहूंगा। अगर वो मुझसे कहता ना Allotment मनी रिसीव करते टाइम बैंक के खाते में कितने बढ़े, तो जी बात अलग थी। By the way Allotment money बेफिक्र रहो, सेवन लाख एट्टी फोर आ गई। और देखो ये दोनों मिलकर, ये दोनों मिलकर आठ लाख रुपए बनाएंगे। हाँ तो कहना क्या चाह रहे हो भाई, जितना टोटल कभी मांगा था Allotment पे लेस जितना उसने एक्चुअल में नहीं दिया, तो यही तो कहोगे कि सर कितना दिया, कितना आया Allotment, ठीक है ना भाई। ध्यान रखना, जो अभी तक भी टिके हुए हैं वीडियो में, तुम्हारे भाई ने छह हजार रुपये जोड़ लिए थे अगली कॉल के, पर वो तो सिर्फ मांग रहा है Allotment के। नेक्स्ट करते हैं, कह रहा है गेन वेन बताओ। रुको भाई, मैंने तो फॉर फीचर ही नहीं किया। First and final final okay ठीक है। देखो इससे कोई काम नहीं था कि भाई इसने अप्लाई कितने करे होंगे, इसका एडवांस कितना आया होगा ऋषभ का, ऋषभ का एडवांस जो भी आया होगा Allotment पे एडजस्ट हो गया होगा, है ना। वो देखो कंसिडर नहीं करी बात हमने। एक छोटी सी बात बोलूंगा भाई, बहुत छोटी सी बात बोलूंगा, कुछ ही बच्चों के लिए है वो जो वहां बैठ के प्रकाश, ओम, ये सारे बच्चे हमारे डाउट लेते हैं, सुमित हो गया, ये नाम ऐसे ही ले रहा हूं मैं भाई। मैं ये देखना चाह रहा हूं घर पे बैठा हुआ एक अभिषेक बच्चा क्या वो कर रहा है, मतलब स्टूडेंट क्या सोचता है। ये चार लाख का एडवांस के अंदर क्या ये चौबीस हजार रुपए का एडवांस था या नहीं, ये बताना है आप लोगों को। ये जो चार लाख रुपए प्रॉमिस करे कि ठीक है एडजस्ट करवा दूंगा, मत भेजना पैसे, कम भेज देना, तो क्या उसी में थे ना ये चौबीस हजार रुपए? हाँ।
क्वेश्चन ये है, ये जो कहा था तुमने कभी कि 4 लाख रुपए ठीक है एडजस्ट कर देंगे, क्या Sunil के 8,000 रुपए उसके अंदर इंक्लूड है या नहीं है? Sunil का एडवांस जो है ना वो 8,000 रुपए है, तो वो ना 4 लाख में इंक्लूड होगा। ऐसे पता नहीं कितने सारे लोग हैं जिनका सबका पैसा जुड़कर 4 लाख बना है, ठीक है ना बेटा। वो बात अलग है, इसका एडवांस इतना नहीं था कि अगली कॉल को झेल पाए, तो इस पे उंगली उठाई गई कि भाई 24 देने थे, 8 घटाने के बाद तूने 16 नहीं दिए, तो इसलिए हमने 16 लेस किया है। कई बार बच्चों को कंफ्यूजन है ये 16 इसी में तो नहीं है, नहीं इसमें एडवांस है 8,000 रुपये का, जो ड्यू टू वो तबाही मच रही थी ना जब ज़्यादा मांग रहे थे, ड्यू टू, अ, किल्लत, ओवर सब्सक्रिप्शन हुआ तो 8,000 रुपये ज़्यादा आ गए। वो 8,000 रुपये जो ज़्यादा आए थे बहुत सारे लोगों के, वो सब मिलकर कितना बना रहे थे, 4 लाख रुपीस का एडवांस, ठीक है ना यार। Now move on to the forfeiture वाली स्टेज। कुछ बातें ना जनरल में ही अच्छी लगती है। सर आप ये फॉर्मेट क्यों बना रहे हो बेटा, अभी हम जनरल से समझना चाहते हैं यार चीज़ों को। सर फॉर्म जनरल तो मांगा नहीं था, पर सोचो अगर इनकी जनरल एंट्रीज बन रही होती तो हो क्या रहा होता। हाँ भाई शेयर कैपिटल तो मैंने सुना है डेबिट होती है, क्योंकि शेयर रिजेक्ट कर रहे हो आप उसे, वो तुम्हारी शेयर कैपिटल का हिस्सा नहीं है। कौन नहीं है अभी देखेंगे कितना मांगा उससे आज तक। पहली बात तो Sunil के शेयर वर फॉरफिटेड। सर Sunil के शेयर कितने थे? सर उसने ना 600 के लिए अप्लाई करा, पर आपने शेयर कितने होल्ड करता था वो ओनली 400। ठीक है जी, कभी-कभी मैंने कहा है ना इसका अप्लाइड बता देगा, Sunil का अप्लाइड बताएगा, अनिल या ऋषभ का अलॉट बता देगा, ठीक है ना। तो 400 शेयर रिजेक्ट करो भाई आप लोग इनके। पर एक छोटी सी बात, आज तक मांगे कितने थे, मेरी शेयर कैपिटल कब कब क्रेडिट हुई इसकी वजह से, जैसे शेयर Application में, हाँ सर वो Application रिसीव करने के बाद जो सेकंड एंट्री होती है उसमें Sunil के शेयर पड़े हुए हैं 400 है शायद, डन। एक तो इसने जब करवाया मेरी शेयर कैपिटल क्रेडिट, और कब करवाई बताओ, और कब करवाई? सर कुछ नहीं, जब Allotment मांगी थी ना तो आपने फिर से वही क्रेडिट करी, ठीक है। बताओ First Call मांगी गई है या नहीं, क्यों इंटरेस्टेड हूं ये जानने में। There after बाद में First and Final was made की गई थी और सारा पैसा ले लिया गया था, ड्यूली रिसीव्ड। ये ड्यूली रिसीव्ड थोड़ी शांति सी देता है ना कि चल किसने कॉल इन एरियर नहीं करा। तो बेटा आज आप लोग सारे मिलकर 400 शेयर पे कितनी अमाउंट आज तक मांगी थी, बाय द वे इसे कॉल्ड अप कहते हैं, मांगा कितना गया था।
अब कुछ बच्चे कहेंगे कितना मांगा गया है, देखो ये तो तुम्हें पता चल गया, Application मांगी गई है, Allotment मांगी गई थी। कुछ बच्चे कहेंगे सौ रुपए से डेबिट, नहीं भाई, फेस वैल्यू से डेबिट, क्योंकि वो थर्टी रुपीज का प्रीमियम तो अच्छा खासा वहाँ गया होगा ना शेयर उसमें सिक्योरिटी प्रीमियम में, ये रहा, इसका तो अलग से वो बना था एसपीआर, ये रहा, तो वो तो शेयर कैपिटल का हिस्सा नहीं है प्रीमियम, तो वो तो अलग से आता है। हाँ जी, डिवीजन। मुझे ये बताना कि शेयर कैपिटल में कितना गया बेटा, फोर्टी और थर्टी, सर सेवेंटी रुपीज, और थर्टी सर अभी हमने मांगे नहीं है, और जो थर्टी एसपीआर में आए हुए हैं वो तो एसपीआर का ही लेना देना है, I don't know उसके बारे में। शेयर कैपिटल में कितना गया था, रिजेक्ट कर रहा हूं ना तो कैंसिल होना चाहिए बेटा। कुछ पैसा तो तुम लोग जब्त कर लोगे, शेयर फॉरफीटेड कह लो, और एकदम से कहोगे कि भाई तूने ये नहीं दिया वो नहीं दिया। For example by the way उसने बस ना यार वो नहीं दी शेयर Allotment Application, तो ऐसा हो नहीं सकता कोई ना दे, अप्लाइड करा उसने, उसकी गलती हो गई, अप्लाइड करा उसने, मैंने हक जताना स्टार्ट कर दिया, फिर Allotment नहीं दी उसने और First Call तो मांगी ही नहीं थी, पर Allotment कितनी नहीं दी उसने वो भी बहुत बड़ा बात है, मतलब उसने Allotment कितनी नहीं दी, सिर्फ सिक्सटीन नहीं दी उन्होंने, लिखो आप लोग सिक्सटीन नहीं दी भाई Allotment. अच्छा ऐसा तो नहीं इसने प्रीमियम ना दिया हो भाई, इसने पूरा प्रीमियम नहीं दिया बारह हजार का। और मैंने पता क्या सीखा है भाई, मैं तो एसपीआर क्रेडिट करके बैठा था ना इसके नाम का, पर चार सौ शेयर पे जब आया ही नहीं तीस के हिसाब से प्रीमियम, यानी कि फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज का इसने पूरा प्रीमियम मिस करा, तुम्हारे भाई ने प्रीमियम डेबिट करा। सर क्यों करा? क्योंकि मैंने ना देखो ये जो बीस हजार रुपए है ना भाई, सॉरी ये जो बीस हजार शेयर होल्डर है उसमें जो आज तुम चार सौ शेयर रद्द कर रहे हो ना, वो भी इसी में आता है। अच्छा आप यूँ कह रहे हो Sunil के शेयर इसमें आते हैं, ठीक है, सबको तीस तीस रुपए के हिसाब से पैसे लाने थे भाई प्रीमियम के, मैंने क्रेडिट करा था, उसने कॉल इन एरियर करा और हमने फिल्टर भी करा कि नहीं यार प्रीमियम का कोई पैसा नहीं आया, तो क्यों पड़ा रहे ये बारह, भाई ये छह लाख रुपए दिखा रहा है, ये कुछ है नहीं छह लाख रुपए। I think, I think, uh, this is फाइव लाख एट्टी एट ही है भाई ये एक्चुअल प्रीमियम जो आया है मेरे तक। तो बारह हजार से क्यों क्रेडिट करूं, आज वापस चीजें सही करने के लिए मैं करूंगा डेबिट, और सीए अपने आप समझ जाएगा। देखो सर छह लाख से क्रेडिट, बारह लाख से डेबिट। शायद आप लोग भी कहोगे कि फाइव लाख एट्टी एट का प्रीमियम लॉकर में पड़ा है। इतना सिंपल है, आप लोग ड्यू पहले कर लेते हो और फिर रिसीव हो नहीं पाता, तो चीज़ें सही करनी पड़ती हैं, ठीक है ना। क्रेडिट करके रखा था। हाँ भाई आज तक कितनी अमाउंट मांगी सर, सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट और फिर तीन जीरो, डन। अट्ठाईस हज़ार रुपये मैंने फेस वैल्यू के मांगे थे, अलग से बताते हैं। तीस रुपये प्रीमियम के नहीं आए, प्रीमियम पूरा ही नहीं आया। पर Allotment में फिल्टर करके पता लग, एडवांस एडजस्ट करने के बाद क्या ना किसी से, सर सोलह हज़ार इसका नहीं आया। भाई या तो वो वाले स्टूडेंट बन जाओ, बैलेंसिंग से कर लेंगे, नहीं तो पहले हम करेंगे दिल से, फिर देखेंगे बैलेंसिंग। ध्यान से समझना, इसने आज तक कितना पैसा भेजा है। लो इसका चिट्ठा खोल लिया करो भाई, आज तक इसने कितने पैसे भेजे हैं पूरे? सर चौबीस हज़ार। एक ही बार Application करिए, Application मनी करते टाइम ही इसने पैसे भेजे हैं, सारे जब्त कर लो मेरे हिसाब से तो चौबीस हज़ार रुपये। पर मैंने ऐसा सुना है कि प्रीमियम का पैसा कभी कोई जब्त नहीं करता। क्या ये चौबीस हज़ार ने कोई प्रीमियम एडजस्ट करा? नहीं करा। तो तुम इसके द्वारा भेजा गया एक बार पैसा यानी कि Application, वो ही जब्त कर लो, यानी कि ट्वेंटी फोर थाउजेंड। हाँ अगर ये प्रीमियम दे देता ना भाई तो ना तो यहां आता, डेबिट में नहीं आता एसपीआर। और प्रीमियम अगर मैं वसूल लेता, सोचो एडवांस ज्यादा है, Allotment का प्रीमियम पूरा कर गया इसका एडवांस, तो प्रीमियम का पैसा कभी जब्त मत करना, है ना, डेबिट में कभी मत लिखना। क्यों? अरे वो क्रेडिट में पड़ा तो है ऑलरेडी एसपीआर। मुझे पता है वाला पॉइंट समझ नहीं आया, चेक करो मैच हो रहा है या नहीं। Sir this is six thirty forty, this is also forty. ये कहानी थी फॉरफीचर की। बाय the way तुम्हें ये समझना है कि जब्त किया कितना। कोई मुझे बताएगा चार सौ शेयर के हिसाब से कमाई कितनी हुई होगी? किससे मल्टीप्लाई करूं? सिक्स से चौबीस हजार बनवाना है सर, सिक्सटी से कर दो। अभिषेक कहना क्या चाह रहा है, पर शेयर कमाई निकाल लिया करो कि एक शेयर पे बचाया कितना। हाँ भाई कभी कभी ये पॉइंट में आ जाता है, नो इशू, देख लेंगे। कभी कभी पॉइंट में आ जाता है क्योंकि उसने तो सिक्स हंड्रेड के हिसाब से अप्लाई करा था ना, और आज pro rata चल रहा था तो मैं चार सौ पे ले गया बात को, नो इशू, ठीक है। नेक्स्ट री इशू, चलो और री इशू करते हैं। पर चार सौ शेयर लॉकर में पड़े हैं बकेट के अंदर। अरे हाँ लॉकर में बकेट है, बस चार सौ शेयर में से out of these share how many share reissue?
सर First and Final मांग ली थी, ठीक है ठीक है ठीक है। Half of the forfeited shares were reissue. अब चाहे वर्षा को कर लो चाहे किसी को भी, पर 200 शेयर री इशू करवाने। सर Sunil की, हाँ जी हाँ जी हाँ जी, ऋषभ के तो शायद जब्त, अरे यार ऋषभ के क्यों करूँगा, वो तो अच्छे लोग हैं ना, दुआ सलाम बढ़िया है मेरी ऋषभ से। चलो मैंने ऐसा सुना है जब दोबारा से आप री इशू करते हो फिर से बैंक उठने का मौका मिलता है, क्योंकि वो पहली एंट्री याद है किसी को जब पहली पहली बार पैसे आए थे, यस बैंक अकाउंट डेबिट हुआ करता है। पर अब आप ना कोई एप्लीकेशन जारी नहीं करी इस चीज़ की, प्रॉस्पेक्टस एक बार इशू करा था। तो मैं कहना क्या चाह रहा हूँ, अब डायरेक्ट शेयर कैपिटल आएगा, वहाँ शेयर एप्लीकेशन आया करता है। देखो भाई सिर्फ 200 शेयर, क्यों ही साइड हाफ, 200 शेयर पे ना जाने क्या मार्केट रेट था वो देखेंगे। बाय द वे 200 शेयर पे तुमने उनसे कितना कहा कि पेड अप कितना आ गया, लिया कितना वो भी देखूँगा, क्या गवाया या नहीं, एक्स्ट्रा कमाया यानी कि एसपीआर। सर वर्षा को करा था फुल्ली पेड 4, एक बात बोल रहा हूँ, 4 वाली संख्या यहीं फोड़ गया ना एग्जाम में, 4 वाली संख्या, यानी कि बता दूँगा यार, 5 चॉकलेट्स आई फॉर 90 रुपीज, यानी कि ये हमेशा अमाउंट बताता है मुझे, 90 रुपए लिए हैं। और पता जनता से क्या कहा है, fully paid, fully paid up for example. तो fully paid up is all about sir आपका ना शेयर कितने का था उसकी फेस वैल्यू। जनता से 90 रुपये लेके कहते हो 100 रुपये आ गए, फुल्ली पेड अप। अब कभी पैसा मत भेजना, सारे आ गए। अरे भाई 10 रुपये का डिस्काउंट दे आए आप, है ना, कोई बात नहीं भाई, सेकंड हैंड भी तो हो गई ये शेयर, कम में करवाना पड़ता है कभी कभी। मैंने अपनी एक वीडियो में बताया था पेड अप ना is all about share capital में कितना गया। हाँ फुल्ली पेड अप भी वही, जबकि हमारी माइंड की कंडीशनिंग ऐसी हुई है पेड अप मतलब मैं समझता हूँ बैंक में इतना पैसा आया होगा। दूसरी बात ये पेड अप कैपिटल है, बुक में जो दिखाया था मैंने पेड अप कैपिटल और कॉल्ड अप कैपिटल, तो कैपिटल में ही जाएगा, आप इतना समझो बस अभी फिलहाल। हाँ भाई ये 10 रुपये का लॉस पीएनएल दिखाऊं, प्रॉफिट एंड लॉस नहीं, मेरा लॉस मत बढ़ाना, स्टेटमेंट ऑफ पीएनएल में मत दिखाना। जो तुमने जब्त करे थे भूल गए, वहाँ से एडजस्ट कर लो ना, वो जो पैसा जब्त करके रखा था कंपनी ने, आज डिस्काउंट देना पड़ रहा है, तो यहीं से एडजस्ट करो, हमारे पीएनएल में मत आओ भाई। तो शेयर फॉर फीचर तो नॉमिनल अकाउंट है, ये लो आज डेबिट हो रहा है, नुकसान है क्योंकि सर कितना नुकसान हो गया ऐसा आपको भाई, कुछ नहीं यार, 200 शेयर ये देखो 18,000 रुपये और ये 2,000 का डिस्काउंट दिया, क्योंकि मैं तो 20,000 की शेयर कैपिटल बना रहा हूँ उन लोगों की, पर 18,000 रुपये ही ले रहा हूँ, तो 2,000 का डिस्काउंट दे रहा हूँ। कोई बात नहीं भाई, मेरी शेयर कैपिटल कम भी तो हुई थी, और ये अच्छे लोग हैं, और फिर बिजनेस भी तो करना है।
पर एक कॉमन सेंस वाली entry, this is capital reserve. आखिर हमारे कैपिटल रिजर्व के आंसर क्यों नहीं आते हैं? सर आपकी तो स्पेलिंग भी गलत है, जल्दी में लिखा है बेटा। हाँ भाई सर, शेयर फॉरफीचर ना पहले कभी क्रेडिट हुआ काफी बढ़िया अमाउंट से, 24,000 से, सर आज डेबिट हुआ सिर्फ 2,000 से। तो अगर आप समझोगे तो 22,000 आज भी क्रेडिट है, तो 22,000 का मुनाफा लग रहा है मुझे। पर आपके टीचर्स बता बता के थक गए, नंबर ऑफ री इशू, जितना री इशू करा उसी पे निकालना। देखो इसे ऐसे खेलते हैं यार, बचाया कितना, कितना बचाया, कितना गवाया और कितना कमाया। सर 50 रुपीज़ पर शेयर आपने कमाया है, पर प्लीज़ उसी पे निकालना जितना आज री इशू किया है। वो बाकी 200 शेयर जो लॉकर में पड़े हैं, कह रहा था ना हाफ ऑफ द अमाउंट, ना जाने भाई उसे प्रीमियम पे बेचूँगा आगे जाके या कम पे बेचूँगा ज़्यादा पे, नो मुझे नहीं पता उसके बारे में। अभी मुनाफा सिर्फ 200 पे कमाया तो यही लिखेंगे। सर ठीक है, एक शिफ्ट करवा रहे हो आप कैपिटल रिजर्व की तरफ। हाँ भाई ये भी रिजर्व है, जनरल रिजर्व नहीं, जो कभी-कभी होता है ना, बहुत कभी-कभी, हाँ रेयर केस है भाई ये, बहुत कभी-कभी होता है, तो उसे कहता हूँ कैपिटल रिजर्व। क्या डेबिट करूँ? अब देखो यहाँ बड़ा चक्कर है यार, क्या डेबिट करूँ? देखा जाए तो 200 शेयर पे आधा 12,000 रुपये ही आपने कमाया, बारह बारह करके टूटा है ये, डन। सोचो क्रेडिट आपका ज़्यादा है, पर अकाउंट्स में याद करो वो कैंसिल करने के लिए आप उल्टा काम करते हो, यानी कि डेबिट। 12,000 का क्रेडिट मानो प्लीज, 24,000 मत देखो, अभी 12,000 देखो। 12,000 का क्रेडिट सिर्फ 2,000 का डेबिट, तो 10,000 का देखो क्रेडिट Balance पड़ा हुआ है। उस क्रेडिट Balance को अभी तक अपने तक ना क्रेडिट करते हुए आओ उसे आज डेबिट करें और ट्रांसफर कर दें कैपिटल रिजर्व में, यानी कि 10,000 रुपये। ठीक है, कौन बताएगा आज क्या फॉरफीचर में मेरे पास क्रेडिट में कुछ है या नहीं है? हाँ सर है, वो बाकी के 12,000 रुपये, क्योंकि 200 शेयर पे 60 के हिसाब से वो 12,000 पड़े हुए हैं। क्योंकि देखो 12,000, ये देखो 24,000 क्रेडिट में, आ जाओ फुल हिसाब से देखते हैं, हाँ एग्रीगेट बेसिस पे 24,000 क्रेडिट, 2,000 डेबिट, यानी कि 22,000, फिर 10,000 डेबिट, यानी कि 12,000 आज भी पड़े हुए हैं क्रेडिट में, वो पड़े रहने दो, गेन है। पर रीइशू पे बताते हैं। हमने थोड़ा सा फोकस क्या कर लिया, ये तो बाकी के दो MCQ आप लोग देखो। गेन क्या रहा था, गेन कितना आ रहा था यार मेरा? सर आपका आ रहा 10,000, डन। हाँ वो 200 शेयर पे देखी कमाई, यानी कि 50 रुपये। कह रहा Balance, इस पे कोई बात नहीं करता, कह रहा बचा हुआ Balance कितना है। मैं कह रहा हूँ ना 200 शेयर पे आज भी 60 के हिसाब से 12,000 रुपये बचे हुए हैं, क्योंकि इतना सारा क्रेडिट, और ये दो बार हुआ है ना डेबिट फॉरफीचर वाला। हाँ जी सर, डेबिट से क्रेडिट निमटा ही नहीं, आज भी Balance क्रेडिट में पड़ा हुआ है। तो बस कुछ 12,000 पे जो है दिल से शुक्रिया।